सभी स्टूडेंट्स और अभिभावक को नमस्कार। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं केंद्रीय विद्यालय के बाल वाटिका एडमिशन को लेके, उसको कहाँ से ऑनलाइन अप्लाई करना है, कौन सी वेबसाइट से ऑनलाइन अप्लाई करना है, कब से स्टार्ट हो रखे हैं। तो ये तो आपको मैं बता देता हूँ, स्टार्ट ऑलरेडी हो चुके हैं। तो अभी आपको मैं बताऊँगा कहाँ से अप्लाई करना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं और क्या क्या बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं, उन सभी के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको मैं बताना बता रहा हूँ, आप अपने मोबाइल से एकदम फ्री में आप ये फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आप बच्चे का एडमिशन फॉर्म भर सकते हैं। तो सबसे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको अपडेट मिलते रहें। अभी मैंने अपने मोबाइल के ब्राउज़र में ओपन कर रहा हूँ Kendriya Vidyalaya K V S online, K V S online admission ऐसे करके आपको टाइप कर देना है, या फिर आपको जो ऊपर जो लिंक दिख रहा है K V S online admission dot K V S dot G O V dot in, ये आपको टाइप करके एंटर कर देना है। तो आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पे क्लियर लिख रखा है, यह पोर्टल विशेष रूप से शैक्षणिक सत्र 2023-24 में भारत के केंद्रीय विद्यालय में बाल वाटिका 3 में प्रवेश के लिए है। ठीक है, पंजीकरण के लिए यहाँ क्लिक करें। रजिस्ट्रेशन यदि आपको करना है तो यहाँ पे क्लिक कर देना है। आपको मैं कुछ डिटेल्स इसके बारे में बताता चलता हूँ साथ साथ। ये देखिए यहाँ पे कि जब यदि ये जो अभी लिंक है जो एक्टिवेट हुआ है ओनली बाल वाटिका 3 के लिए है ये, ठीक है। यहाँ पे यदि आपको रजिस्ट्रेशन करना है तो आपको ये देखिए 3 नंबर पॉइंट में you are strongly advise not to submit multiple application, मतलब आपको ज़्यादा फॉर्म नहीं भरने, एक ही फॉर्म भरना है और जिसमें आपके पास 2-3 ऑप्शन मिलेंगे 3 केंद्रीय विद्यालय चूज करने के। तो आपको मल्टीपल फॉर्म्स भरेंगे तो आपका फॉर्म जो लास्ट वाला रहेगा वही कंसिडर किया जाएगा। यहाँ के हिसाब से आपको एक ही फॉर्म भरना है। इसके बाद आपके पास क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए आपको, मतलब फिल करते टाइम कोई दिक्कत नहीं आए उसके लिए एक वैलिड मोबाइल नंबर होना चाहिए with Indian SIM card, a valid email address होना चाहिए, एक डिजिटल फोटोग्राफ होना चाहिए, मतलब एक फोटोग्राफ चाहिए जो कि 256 के बी में होना चाहिए, एक स्कैन कॉपी बर्थ सर्टिफिकेट की चाहिए 256 के बी में। Detail of government certificate in you are applying under E W S section, मतलब आप इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के थ्रू अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास उसका सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। Transfer detail of parents, grand parents की भी ट्रांसफर डिटेल भी होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो नीचे मैं कवर करके चलता हूँ, आपको दिखा देता हूँ, बता देता हूँ, ताकि आपको एडमिशन के टाइम कोई भी दिक्कत नहीं आए। तो ये तो आपका क्लियर हो गया है कि आपको कि आपको ओनली दो चीज़ अपलोड करनी है। पहले अभी मैं आपको चॉइस ऑफ स्कूल के बारे में बता देता हूँ। चॉइस ऑफ स्कूल में देखिए, देखिए यहाँ पे in tab up to 3 choice of Kendriya Vidyalaya without any preference between them can be given. यहाँ पे आपको 3 केंद्रीय विद्यालय आपको चूज करने हैं, केंद्रीय विद्यालय 1, 2 एंड 3। उसमें आप आराम से अपना केंद्रीय विद्यालय चूज कर सकते हैं। देखिए चूज, इसमें आपको एक करना है choose state in which Kendriya Vidyalaya is located. पहले आपको स्टेट सेलेक्ट करना है, उसके बाद आपको केंद्रीय विद्यालय का नाम और ये आपको स्टेप्स दे रखे हैं, ठीक है। केंद्रीय विद्यालय की कैटेगरी, ये सारे रीजन, स्पॉन्सरिंग एजेंट, ये जो आपको जितने भी दिख रहे हैं आप ये चूज़ कर सकते हैं, वहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं अपने केंद्रीय विद्यालय में, या फिर ओनली आप वहाँ से नाम चूज़ करोगे तो भी आपका हो जाएगा। अभी यहाँ पे इसके बाद आ जाती है डॉक्यूमेंट्स अपलोड का, मैं आपको दिखा रहा था। देखिए अपलोड डॉक्यूमेंट्स का बता देता हूँ अब क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे अभी एडमिशन के टाइम। देखिए scan image only two document, birth certificate and photo of child seeking admission. आपको बच्चे की बर्थ सर्टिफिकेट और फोटो चाहिएगा जो कि टू फिफ्टी सिक्स के बी में जे पी जी और पी डी एफ फॉर्म में होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद देखिए एक और चीज़ क्या रखी है नहीं यहाँ पे, a list of document to be presented to the concern Kendriya Vidyalaya at the time of admission. जब आपके बच्चे का नाम आ जाता है लिस्ट में, उस टाइम आपको जो लिस्ट वहाँ पे डॉक्यूमेंट्स की रहेगी वो आपको प्रोड्यूस करने पड़ेंगे। जैसे कि उसमें आपकी कास्ट सर्टिफिकेट रहेगी, इनकम सर्टिफिकेट रहेगी, ये बर्थ सर्टिफिकेट रहेगी, और जो भी आपका जितने भी डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे जैसे टिक करेंगे भरेंगे वो सारे आपको लेके जाने पड़ेंगे। या फिर जो केंद्रीय विद्यालय ने डिमांड करेगा आपको वहाँ पे जब आपका बच्चे का नाम आएगा तो वहाँ पे डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट भी रहेगी, आप उसमें देख के भी आप अपने बच्चे का एडमिशन के जो डॉक्यूमेंट्स लेके जा सकते हैं। इसके बाद मैं आपको बता देता हूँ कैसे आपको रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस आगे करना है। यहाँ पे नीचे चेक बॉक्स को आपको चेक कर देना है और आगे बढ़ जाना है। जैसे ही यहाँ पे आपको आगे बढ़ गए, यहाँ पे देखिए जो आपको जानकारी भरनी है वो केवल इंग्लिश में ही भरनी है, ठीक है। जो एक बार आपने जानकारी भर दी है उसको आप मॉडिफाई नहीं कर पाएंगे सबमिटिंग के बाद। आप यदि आपने फॉर्म भर दिया, सबमिट कर दिया, उसके बाद आपकी जानकारी मॉडिफाई नहीं होएंगी। तो आपको बी केयरफुल, आप जब फॉर्म भरते हैं तो आप अच्छे से देख के अपनी जानकारी को भरना है। बच्चे का नाम भरना है, बच्चे का मिडल नेम, बच्चे का लास्ट नेम, बच्चे का डिफरेंशियली एबल्ड है या नहीं है वो भरना है, डेट ऑफ बर्थ भरनी है। इसके बाद क्या बच्चा केंद्रीय विद्यालय के कर्मचारी का बच्चा है या नहीं, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर, और नीचे यहाँ पे आपको कैप्चा डाल देना है। ये कैप्चा जो दिख रहा है, ये कोड दिख रहा है, ये डाल देना है और रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। जैसे आप रजिस्टर पे क्लिक करेंगे आपके पास एक ओटीपी आएगा आपके मोबाइल नंबर पे, और <clears throat> आगे का प्रोसेस के लिए आपके पास एक आईडी पासवर्ड भी आ जाएगा। तो आपको फर्दर उसमें आगे बढ़ जाना है, उसमें लॉगिन होना है और आपको फॉर्म फिल करना है। यहाँ तक आपका ओनली रजिस्टर हुआ है, आपका फॉर्म फिल नहीं हुआ है। आपके पूरे का पूरा आपको, यदि आपको इसका भी वीडियो चाहिए तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा वीडियो बना के बता दूंगा। धन्यवाद।